ट्रिम इंडिया इन जीते की WTC ट्रोफी ये पांच प्लेयर्स निकाल देंगे उस्ट्रिलियाई दावों की हवा पहले नंबर का प्लेयर चला तो अकेले ही पूरी उस्ट्रिलिया पर पड़ जाएगा भारी दूसरे नंबर के प्लेयर के नाम से ही सहम जाते हैं कंगारू एक गेनबास तो कंगारू कोन की घर में ही चड़ा चुका है दूर दूसरा गेनबासी में कहा जाता है टेस्ट का किंग WTC के फानल की खताबी जंग और अस्ट्रिलया और इंडिया की बीच शुरू हो चुकी है चैंपियंशिप के फानल में यू तो काटे के मुकाबले के उमीद देताई जा रहे है लेकिन भारतिय टीम का दावल में होने वाले WTC फानल में उस्ट्रिलया के खिलाब भारतिय टीम का पलड़ा भारी रहने के उमीद है माहौल कुछ भी हो दिगजपर्व क्रिकेटर की राय कुछ भी हो लेकिन टीम इंडिया के पास पांच ऐसे X-Factor हैं जो उस्ट्रिलिया को राने में सक्षम है टीम इंडिया में कई ऐसे प्लेयर्स हैं कि अगर उनका बल्ला चल गया तो पूरी ऑस्ट्रिलया इटीम पर भारी पड़ेंगे हम आपको इस रेपोर्ट में टीम इंडिया के उन पांच X-Factor की चर्चा करेंगे जो टीम इंडिया को WTC की ट्रॉफिक दिलवा कर मानेंगे इस लिस्ट में सबसे पहला नाम शुमन गिल का है भारत और उस्ट्रिलिया दोनों ही टीमों को देखे तो आप पाएंगे कि यदि कोई बैटर पिछले एक साल में अपने सुप्रीम फॉर्म में हैं तो वो शुमन गिल है चाहे वो टस्ट क्रिकेट हो वन डे हो या फ़र T20 मैच इस युवा के लाड़ी ने हर फॉर्मर पे अपने चाप चोड़ी निरन तर्ता दिखाई पड़ी उस्ट्रिलिया उन्हें खत्रा मानकर चल रहा होगा जहां तक भातिय टीम की बात है तो शुमन गिल उपनर है जब उपनर अच्छी शुरुवात देते हैं तो टीम बड़ा स्कोर बनाती है भातिय टीम उमीद करेगी कि शुमन गिल की ये फॉर्म डबली टीसी फाणल में बड़कर आ रहे हैं विराट कोली बड़े मैचों के खिलाडी रहे है टी ट्वेंटी वॉल कप में पाकिस्तान के खिलाब खेली गई पारी अब भी क्रिकेट प्रेमियों के जहन में होगी कोई शक नहीं कि उनका फॉर्म में लोटना टीम को होसला दे रहा होगा तीसरे एक्स फैक्टर प्लेयर मुहमद शमी है मुहमद शमी पूरी लाए में आईपिल 2023 में परफल कैप जीतने वाले इस खिलाडी की ताकत टेस्ट क्रिकेट है शमी वो बॉलर हैं जो पहले बैटर को सेट करते हैं और फिर उसका शिकार करते हैं ये खिलाडी लाल गेंट से और भी खतरनाक हो जाता है इस पर इंग्लैंड के स्विंग को मदद करने वाली परिस्थीतियां इस गेंट बास के लिए सोने पर सोहागा वाला काम करेंगी मुहमद शमी के साथ साथ मुहमद सिराज भी बेहतर इन लाए में उन्होंने आईपिल 2023 में 14 मैचों में 23 विकेट लिए शमी की तरह सिराज को भी लाल गेंद जादा भाती है जब आप विकेट लेते हैं तो हसला बढ़ता है पिछला प्रदर्शन आगे भी काम आता है आप जादा विश्वास के साथ बॉलिंग करते हैं मुहमद सिराज के साथ भी यही स्थिति है मुहमद सिराज अपने सीनियर साथी मुहमद शमी के साथ हंटिंग पेर बनाते हैं जो आस्ट्रिलिया का पसीना चुड़ाने वाली साबित होगी राहूल द्रवड के बाद यदि किसी बैटर ने विकेट पर लंबे समय तक टिकनी का माददा दिखाया तो चेतिश्वर पुझारा है जब वो सेट हो जाते हैं तो जल्दी आउट नहीं होते लंबी पारी खेलते हैं दिन बर खूटा गार कर विरोधियों का होसला तोड़ देते हैं भारतिय टीम पुझारा से यहीं उम्मीद कर रही होगी इसकी वज़ा भी है पुझारा तकरीबन दो महिने से इंग्लैंड में उन्होंने स्तोरहन काउंटिक टिकेट में भी खूब रन बनाए हैं उनकी फॉर्म भारत को ताकत देने वाली साबित होगी वहीं दूसरी और भारतिय टीम के मौझूदा कप्तान रोहित शर्मा का इंग्लैंड में शांदार प्रदर्शन रहा है उन्होंने इंग्लैंड में खेले गए 2019 के वाल कप में 5 शतक लगाए थे आजीं के रहाने तो विदेश में प्रदर्शन करने के लिए ही जाने जाते हैं रविंदर जड़िजा इस समय दुनिया के बहतरीन आल राउंडर में शुमान है वो ना सिर्फ स्पेशलिस बैटर की तरह प्रदर्शन कर रहे हैं बलकि विकेट से थोड़ी भी मदद मिले पर विरोधी टीम की खटिया खड़ी कर देते हैं रविचंदर नश्विन भी कम नहीं तीन टेस्ट शतक लगा चुका ये प्लेयर जब गेंज इसे रंग दिखाता है तो अकेले ही विरोधी टीम को समिट देता है आस्ट्रिल्या को इसका पूरा अनुभवी है हालांकि इस पार मैच में उन्हें ग्राउंड पर उतरने का मौका नहीं दिया गया लेकिन ये वो ताक्ते हैं जो आस्ट्रिल्या को निस्तो नाबूत कर सकती है